Hey guys, welcome back to Study Medium channel. जो लोग bsc nursing entrance exam और Paramedical Entrance Exam का तैयारी कर रहे हैं उनके लिए वीडियो बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो हम लोग पढ़ रहे हैं Chemistry, और Chemistry में जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस को कलेक्ट किया गया है वो सारे के सारे आपके एग्जाम के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट है। तो वीडियो को शुरू से अंत तक देखिएगा और पसंद आए तो लाइक जरूर कीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। तो पहला क्वेश्चन है, हीरा क्या है? ऑप्शन ए एक यौगिक है, ऑप्शन बी एक मिश्रण है, ऑप्शन सी एक ठोस है एंड ऑप्शन डी एक तत्व है। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी एक तत्व है। नेक्स्ट क्वेश्चन से निम्नलिखित में से रासायनिक यौगिक कौन सा है? ऑप्शन ए अमोनिया, ऑप्शन बी वायु, ऑप्शन सी पारा एंड ऑप्शन डी ये सभी। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए अमोनिया। अमोनिया रासायनिक यौगिक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से शुद्ध तत्व कौन सा है? ऑप्शन ए कांच, option B cement, option C sodium and option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी सोडियम। ये शुद्ध तत्व है, ठीक है, और सीमेंट, कांच ये सब मिक्सअप करके बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से किस वैज्ञानिक ने परमाणु सिद्धांत की खोज की थी? Option A John Dalton, option B Madam Curie, option C Rutherford and option D इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा option A John Dalton. Dalton ने परमाणु सिद्धांत की खोज की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से निम्नलिखित में से कौन एक अस्थायी कण है? Option A neutron, option A neutron, option B electron, option C proton and option D ये सभी। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए न्यूट्रॉन। ये एक अस्थायी कण होते हैं, ठीक है, और प्रोटॉन इलेक्ट्रॉन ये दोनों स्थायी कण होते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से निम्नलिखित में से कौन एक आवेश रहित कण है? Option A proton, option B electron, option C neutron and option D इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी न्यूट्रॉन। न्यूट्रॉन में कोई भी आवेश नहीं पाया जाता। नेक्स्ट क्वेश्चन से परमाणु विद्युत क्या होते हैं? ऑप्शन ए ऋणात्मक, ऑप्शन बी धनात्मक, ऑप्शन सी द्विधनात्मक एंड ऑप्शन डी उदासीन। मतलब कोई भी परमाणु विद्युत के हिसाब से क्या होगा वो, तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी उदासीन, ठीक है। विद्युत वो कोई भी परमाणु होगा वो उदासीन होगा, क्योंकि जितने उसमें प्रोटॉन पाए जाते हैं उतने इलेक्ट्रॉन भी पाए जाते हैं, और इलेक्ट्रॉन में माइनस चार्ज होता है, प्रोटॉन में प्लस चार्ज होता है, ये दोनों एक दूसरे को उदासीन कर देते हैं। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से इलेक्ट्रॉन की खोज किसने की थी? Option A John Dalton, option B Thomson, option C Rutherford and option D इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी थॉम्सन, ठीक है, इसका पूरा नाम है J J Thomson. Okay, next question से प्रोटॉन की खोज किसने की थी? Option A Madam Curie, option B Faraday, option C Rutherford and option D John Dalton. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी रदरफोर्ड। रदरफोर्ड ने प्रोटॉन की खोज की थी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से न्यूट्रॉन की खोज किसने की थी? Option A Chadwick, option B Newton, option C Faraday and option D इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए चैडविक। चैडविक ने न्यूट्रॉन की खोज की थी। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से परमाणविक नाभिक किसने खोजा था? Very important. Option A Thomson, option B Rutherford, option C Chadwick and option D John Dalton. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी रदरफोर्ड। रदरफोर्ड ने परमाणु की नाभिक खोजा था, ठीक है, और नाभिक का धनात्मक जो गुण होता है वो भी रदरफोर्ड ने ही खोजा था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से एक भारतीय वैज्ञानिक जिसका नाम एक विशिष्ट मूल कण के साथ जुड़ा हुआ है वो कौन है? Option A Bose, option B Raman, option C Saha and option D Chandrasekhar. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए बोस, ठीक है। ये बोस जो वैज्ञानिक है इसका नाम एक मूल कण के नाम से जुड़ा हुआ और उस कण का भी नाम बोस ही है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन से निम्नलिखित में से किस परमाणु के नाभिक में न्यूट्रॉन नहीं पाया जाता? Very important. Option A helium, option B tritium, option C hydrogen and option D lithium. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी हाइड्रोजन। हाइड्रोजन के नाभिक में कोई भी न्यूट्रॉन नहीं पाया जाता। वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस में से एक है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से इलेक्ट्रॉन के तरंग प्रकृति की खोज सर्वप्रथम किसने की थी? तरंग प्रकृति, option A de Broglie, option B Rutherford, option C Thomson and option D Linnaeus. तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए डी ब्रोगली। ब्रोगली ने इलेक्ट्रॉन के तरंग प्रकृति को सबसे पहले खोजा था। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से तत्व के सबसे छोटे भाग को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए परमाणु, ऑप्शन बी ऋणायन, ऑप्शन सी धनायन एंड ऑप्शन डी अणु। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए परमाणु। तत्व के सबसे छोटे भाग को परमाणु कहा जाता है, बट ये स्टेबल नहीं होता है, तो सबसे छोटा स्टेबल भाग अगर कहा जाए तो वो अणु होगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से डाल्टन के परमाणु सिद्धांत के अनुसार कौन सा सबसे छोटा कण स्वतंत्र रूप से रह सकता है? ऑप्शन ए अणु, ऑप्शन बी धनायन, ऑप्शन सी परमाणु एंड ऑप्शन डी ऋणायन। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन सी परमाणु, ठीक है। ये डाल्टन परमाणु सिद्धांत के अनुसार ऐसा कहा गया है कि सबसे छोटा स्वतंत्र कण होगा परमाणु। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन से किसी परमाणु के गुण निर्भर करते हैं। ऑप्शन है इलेक्ट्रॉनिक संरचना पर, ऑप्शन बी न्यूट्रॉन की संख्या पर, ऑप्शन सी परमाणु भार पर एंड ऑप्शन डी प्रोटॉन की संख्या पर। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन ए इलेक्ट्रॉनिक संरचना पर डिपेंड करता है, ठीक है। कोई भी परमाणु का गुणधर्म जो होंगे उसके इलेक्ट्रॉनिक कॉन्फ़िगरेशन पे ही डिपेंड करेंगे। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है न्यूट्रॉन और प्रोटॉन के संख्याओं के योगफल को क्या कहा जाता है? ऑप्शन ए क्वांटम संख्या, ऑप्शन बी द्रव्यमान संख्या, ऑप्शन सी परमाणु संख्या एंड ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन बी द्रव्यमान संख्या, ठीक है। न्यूट्रॉन और प्रोटॉन की संख्या के योगफल को द्रव्यमान संख्या कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन से किन किरणों के प्रकीर्णन से नाभिक के आकार का आकलन किया जा सकता है? Very important questions. Option A gamma कण, ऑप्शन बी बीटा कण, ऑप्शन ऑप्शन सी डेल्टा कण एंड ऑप्शन डी अल्फा कण।
तो इसका करेक्ट आंसर होगा ऑप्शन डी अल्फा कण। अल्फा कण के प्रकीर्णन से ही नाभिक का आकार का आकलन किया जा सकता है। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन है, नाभिक के धन आवेशित होने की खोज सबसे पहले किसने की थी? ऑप्शन है John Dalton, option B Rutherford, option C अरस्तु एंड ऑप्शन ए इनमें से कोई नहीं। तो करेक्ट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी रदरफोर्ड। रदरफोर्ड ने ही बताया था नाभिक धन आवेशित होते हैं। ओके, तो वीडियो यहीं तक है। अगर आपको पसंद आए तो लाइक कीजिएगा, अपने फ्रेंड के साथ शेयर जरूर कीजिएगा। जो लोग चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तो तक के लिए बाय।